नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam classes. देखिए आपके RRB NTPC group D की एग्जाम को देखते हुए लगातार आपको लास्ट ईयर के हम पेपर करा रहे हैं। आज आपको 2018 का RRB group D का सामान्य अध्ययन का पेपर हल कराने जा रहे हैं। ये हमारा सामान्य अध्ययन का पेपर का बानवे नंबर पार्ट है। इसके पहले आपको इक्यानवे पार्ट तक हल करा चुके थे, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ऊपर आई बटन में आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के वहां पर से चेक कर सकते हैं। देखिए बहुत समय हमारे चैनल के माध्यम से नए आते हैं जिन्हें वीडियो की इन्फॉर्मेशन और अपडेट नहीं मिल पाती, क्या कीजिए, यहाँ पर आपको लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, इसको दबाकर लाल से काला कर दीजिएगा। बगल वाले की नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिएगा ताकि पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और कीजिएगा। चलिए आज के हम लोग पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं। आज का देखिए हमारा पहला प्रश्न है, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई का मुख्यालय किस शहर में है? आपके पास चार ऑप्शन है, कोलकाता, नई दिल्ली, हैदराबाद, मुंबई। पहले तीन से चार सेकंड का आप लोग समय लीजिएगा, एक बार प्रयास कीजिएगा, इसके बाद हम आपको बताना स्टार्ट करेंगे। ये हमारी 40 प्रश्नों की सीरीज है, वीडियो के लास्ट में पूरी ईमानदारी के साथ बताइएगा इन सभी प्रश्नों में से आप लोग कितने क्वेश्चन हल कर पा रहे हैं। देखिए ट्राई का जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में स्थित है। ट्राई का इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है telecom regulatory authority of India. मतलब जो आपकी टेलीकॉम कंपनियां हैं, जैसे आपका मोबाइल हो गया, इन सभी पर नियंत्रण करने का काम जो होता है वो ट्राई का होता है। आज का देखिए हमारा दूसरा प्रश्न है, वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक और कीजिएगा। मोटरसाइकिल दुर्घटना के दौरान हेलमेट किसको कम करने में सहायक होता है? आवेग को, वेग को, कार्यरत बल को या फिर टक्कर की संभावना को। जिस समय मोटरसाइकिल की दुर्घटना होती है तो आपके शरीर में जो चोट लगने वाली होती है या फिर आपके शरीर के सर के हिस्से में जो चोट लगने वाली होती है उसे हेलमेट नियंत्रण करने का काम करता है। मतलब आवेग बराबर होता है एफ इंटू टी। एफ जो होता है वो फोर्स होता है जो कुछ समय के लिए आपके सर में जो चोट लगने वाली होती है वो हेलमेट क्या करता है, उस आवेग को कम करता है, चोट अपने ऊपर लेता है ताकि आपके शरीर का जो सर का पार्ट है उसमें कम चोट लगे या फिर बिल्कुल लगे ही नहीं, इसलिए हेलमेट जो करता है आवेग को कम करने का कार्य करता है। देखिए आज का तीसरा प्रश्न है, एक ध्वनिक अनुनाद या प्रतिध्वनि है जो कंपन होने पर एक नियत स्वरमान से गूंजता रहता है। चार ऑप्शन आपको दिए गए, सीटी दिया गया है, ट्यूनिंग फार्क दिया गया है, विद्युत परिपथ या फिर सहनाई। इसका सही उत्तर होगा ट्यूनिंग फार्क। ट्यूनिंग फार्क वह एक सामग्री है कह सकते हैं जो कंपन करने पर एक नियत स्वरमान से गूंजता रहता है। तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं ये ट्यूनिंग फार्क है, अगर आप इसे थोड़ा से दबाएंगे तो एक नियत स्वर से अपनी कंपन को करता रहेगा। तो देख सकते हैं इसका नाम होता है ट्यूनिंग फार्क, याद रखिएगा आप लोग इसी नाम से। आज का देखिए हमारा चौथा नंबर प्रश्न है, इनमें से क्या क्षार है? मतलब आपसे बेस पूछा जा रहा है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और सभी में OH आपको लगा हुआ मिल रहा होगा, लेकिन क्षार की ये डिफिनीशन होती है, क्षार वह पदार्थ है जो जल पे डालने पर OH माइनस आयन की संख्या अत्यधिक मात्रा में देता है। तो इन चार ऑप्शनों में से देख लीजिए और स्ट्रांग बेस आपसे पूछने का ये प्रयास कर रहा है, तो सही उत्तर होगा NaOH। NaOH जो होता है स्ट्रांग बेस होता है, जब आपका जल में डालेंगे तो OH आयन की संख्या जो है ये अधिक मात्रा में देगा, इसलिए NaOH को स्ट्रांग बेस माना गया है।
देखिए पांचवा नंबर प्रश्न है, आगा खान कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? कबड्डी से, टेनिस से, हॉकी से या फिर बेसबॉल से? बताइए आप लोग। आगा खान का काफी फेमस क्वेश्चन है, बार बार आने वाला क्वेश्चन है। हॉकी से संबंधित एक कप होता है ये, हॉकी इसका सही उत्तर होगा। देखिए छठवां प्रश्न है, टूरिज्म ऑस्ट्रेलिया के लिए friends of Australia advocacy panel की पहली महिला राजदूत बनने वाली बॉलीवुड की अभिनेत्री कौन सी है? परिणीति चोपड़ा, दीपिका पादुकोण, प्रियंका चोपड़ा या फिर नेहा धूपिया? बताइए टूरिज्म ऑफ ऑस्ट्रेलिया को प्रमोट करने के लिए कौन सी महिला राजदूत का चयन किया था ऑस्ट्रेलिया ने? इसका सही उत्तर होगा परिणीति चोपड़ा को 2017 में टूरिज्म ऑस्ट्रेलिया के लिए फ्रेंड्स ऑफ ऑस्ट्रेलिया बनाया गया था परिणीति चोपड़ा को। तो सही उत्तर होगा परिणीति चोपड़ा पहली महिला राजदूत है, इसलिए क्वेश्चन ये आपका बार बार पूछा जा सकता है। देखिए सातवां नंबर प्रश्न है, चांद की सतह पर एक वस्तु का भार 60 न्यूटन का है तो पृथ्वी की सतह पर इसका भार क्या होगा? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, 10 न्यूटन, 36 न्यूटन, 100 न्यूटन या फिर 360 न्यूटन। ठीक है, प्रयास कीजिए एक बार आप लोग हल करने का। चांद की सतह पर उसका वेट जो है वो 60 न्यूटन दिया गया। आपको मालूम है गुरुत्वाकर्षण जो त्वरण होता है वो चंद्रमा पर एक बटे सिक्स होता है, मतलब अगर पृथ्वी पर आएगा तो उसका उसका जो भार है वह छह गुना ज्यादा हो जाएगा। मतलब 60 न्यूटन वहां पर था तो पृथ्वी पर आएगा तो ये छह गुना ज्यादा हो जाएगा। मतलब अगर 360 न्यूटन पृथ्वी पर होगा तब जाकर कहीं वो चंद्रमा पर उसका भार जो है वो 60 न्यूटन का बचेगा। इसलिए सही उत्तर जो होगा इसका 360 न्यूटन होगा। आप लोग ध्यान रखिएगा, इन सभी क्वेश्चनों में बहुत ज़्यादा गलतियां होती हैं। बहुत से लोग क्या करते हैं, 60 न्यूटन को ही छः से भाग करके 10 न्यूटन जो है वो सही उत्तर निकाल करके चल देते हैं, जो कि रेलवे आपसे गलती कराना ही चाह रहा है और पहले ऑप्शन में 10 न्यूटन उसने लिख भी रखा है। सही उत्तर होगा लास्ट वाला उत्तर। आज का आठवां नंबर प्रश्न है, भारत का सुदूर उत्तरी बिंदु किसके रूप में जाना जाता है? श्रीनगर में है या फिर सिक्किम को कहा जाता है या फिर इंदिरा कॉल को या फिर इंदिरा पॉइंट को? सुदूर उत्तरी बिंदु जो कहा जाएगा तो उत्तर की दिशा में आपको सोचना है और उत्तर की दिशा में इंदिरा काल होता है। इंदिरा काल जो है आपका सियाचिन के आसपास पड़ता है। वहीं पर अगर आपसे दक्षिणी बिंदु पूछता तो भारत के दक्षिणी क्षेत्र में जाकर के इंदिरा पॉइंट जो पड़ता है ग्रेट निकोबार में पड़ता है, वो सबसे दक्षिणी बिंदु जो इस समय क्या है, जलमग्न हो चुका है। तो उत्तरी में इंदिरा काल और दक्षिणी में इंदिरा पॉइंट को आप लोग सही कीजिएगा। देखिए नौवां नंबर प्रश्न है, आमतौर पर मेंडेलियन कारक किसे कहा जाता है या क्या कहलाते हैं? सेंट्रोजोम को, जीन को, डीएनए को या फिर क्रोमोजोम को? ठीक है, ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। देखिए अनुवांशिकता की खोज मेंडल ने की थी और मेंडेलियन कारक जो होते हैं वो जीन ही कहलाते हैं, तो सही उत्तर होगा दूसरा वाला विकल्प। ठीक है, आमतौर पर जीन को मेंडेलियन कारक के रूप में जाना जाता है। देखिए दसवां नंबर प्रश्न है, तेलंगाना की सिंचाई योजना का नाम आपको बताना है जिसे हाल ही में केंद्र सरकार से अनुमोदन प्राप्त हुआ है। कैलाश परियोजना, हैदराबाद परियोजना, रामेश्वरम परियोजना या फिर कालेश्वरम परियोजना।
तो सही उत्तर होगा इसका कालेश्वरम परियोजना, काफी चर्चित परियोजना है। सबसे बड़ी भारत की सिंचाई परियोजना के रूप में कालेश्वरम परियोजना का आप लोग नाम याद रखिएगा। ये तेलंगाना की सिंचाई परियोजना है जिसे केंद्र सरकार से कुछ पैसे या फिर अनुमोदन प्राप्त हुआ है। देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय को मापने वाला पहला वैज्ञानिक प्रयास करने वाले व्यक्ति कौन से थे? चार उत्तर आपको दिए गए हैं, बताइए वैज्ञानिक प्रयास करने वाले आपको नाम बताने हैं। तो इसका सही ऑप्शन होगा pro V K R V Rao, इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, आप लोग याद कर लीजिएगा, भारत में राष्ट्रीय आय को मापने वाला पहला वैज्ञानिक प्रयास था। ठीक है, तो सही उत्तर होगा पहला वाला विकल्प। देखिए बारह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जोड़े की दिशा हमेशा एक समान होती है? ठीक है, बल और वेग की, बल और त्वरण की, बल और विस्थापन की, बल और संवेग की। ठीक है, बताना है आपको किस जोड़े में दिशा जो है हमेशा एक समान रहेगी। तो इसका सही उत्तर होगा बल और त्वरण की। जिस दिशा में बल लगेगा उसी दिशा में त्वरण होगा, मतलब कि बल की दिशा और त्वरण की दिशा हमेशा एक समान ही होगी। सही उत्तर होगा इसका दूसरा वाला विकल्प। देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस समूह में बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है? हीलियम, लिथियम, बेरिलियम दिया गया है, हीलियम, लिथियम, मैग्नीशियम, हील और lithium, sodium, potassium, lithium, sodium और कैल्शियम है। ठीक है, इलाई जो है लिथियम है और फिर सोडियम, मैग्नीशियम। तो आपको सही उत्तर बताना है कि बाह्यतम कोश में अगर एक इलेक्ट्रॉन है तो उन तीनों तत्व का नाम बताना है आपको। सही उत्तर होगा लिथियम, सोडियम और पोटेशियम, जो कि आपके पहले वर्ग में आते हैं और इनके बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है, तभी इन्हें जो है पहले वर्ग में रखा गया है। तो सही उत्तर होगा इसका तीसरा वाला विकल्प। देखिए चौदह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत का पड़ोसी देश है? म्यांमार है, जापान है, अमेरिका है, यूके। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और पड़ोसी देश मतलब ये होगा देश जो पड़ोस में स्थित हो। तो सही उत्तर होगा इसका म्यांमार। म्यांमार भारत के पड़ोसी देशों में गिना जाता है और सही उत्तर होगा म्यांमार। म्यांमार हो गया, श्रीलंका हो गया, पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, ये सभी देश हमारे पड़ोसी देशों में गिने जाते हैं। जापान काफी दूर स्थित है, एशिया में है लेकिन दूर है, अमेरिका तो एशिया में आता ही नहीं है, और यूके जो है यूरोप के देश में है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बाकी सभी बहुत दूर दूर के देश हैं, म्यांमार जो है वो भारत का पड़ोसी देशों में गिना जाएगा। देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, जापान का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? नेशनल गेम ऑफ जापान आपसे पूछा गया है। बेसबॉल है, सुमो है, बास्केटबॉल है, कराटे है। इसमें जो पीडीएफ है वो सारी के सारी हिंदी में दी गई है, इंग्लिश में नहीं दी गई है, इसलिए हिंदी में आपको क्वेश्चन सारे दिखाई जा रहे हैं। इसका सही उत्तर होगा सुमो। सुमो कुश्ती जो है वो जापान का राष्ट्रीय खेल है, याद रखिएगा। कराटे को आप लोग सही मत कीजिएगा, जूडो आ जाए तो जूडो को सही कर सकते हैं, सुमो कुश्ती आ जाए तो सुमो कुश्ती को सही कीजिएगा। जापान का राष्ट्रीय खेल है, दूसरा वाला ऑप्शन। देखिए सोलह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अक्रिय गैस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्लोराइड आयन मतलब क्लोरीन माइनस के बराबर होता है? बताइए।
नियान दिया गया है, हीलियम है, क्रिप्टॉन है, आर्गन है, ये चार आपको अक्रिय गैस दी गई हैं और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की चर्चा की गई है। तो बताइए किसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो क्लोरीन आयन के बराबर होगा? सही उत्तर होगा इसका लास्ट वाला विकल्प। आर्गन जो होता है, आर्गन का परमाणु क्रमांक होता है 18, और 18 जो अगर हम बात करेंगे 18 की, तो अगर हम 18 की बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में तो 2, 8 और 8 ये मिलाकर के आर्गन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। वहीं पर अगर हम क्लोरीन आयन की बात करते हैं, क्लोरीन आयन मतलब अगर निगेटिव चार्ज लग गया है उसके ऊपर, इसका मतलब उसने कहीं से ए, एक इलेक्ट्रॉन जो है वो लिया हुआ है। क्लोरीन का परमाणु क्रमांक होता है 17 और आर्गन का होता है 18। क्लोरीन के अगर हम 17 परमाणु क्रमांक तो 2 8 7 बनता, लेकिन क्लोरीन आयन माइनस आयन के रूप में लिखा गया है, इसलिए जो सातवां इलेक्ट्रॉन था वो 8 इलेक्ट्रॉन में चेंज हो जाएगा, मतलब कि एक इलेक्ट्रॉन उसने कहीं से ले लिया है। तो क्लोरीन आयन के समान सिर्फ आर्गन का ही होगा। तो लास्ट वाला उत्तर इसका सही विकल्प होगा। देखिए 17 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग केवल पशु कोशिका में पाया जाता है? लाइसोसोम, गोल्जी बॉडी, सेंट्रोसोम या फिर राइबोसोम। बताइए इन सभी चीजों में से कौन सा केवल पशु कोशिका में पाया जाएगा? इसका सही उत्तर होगा सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम जिसे हम लोग तारककाय भी कहते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ आपके पशु के बॉडीज में, मतलब कि जो एनिमल होते हैं उसी में ही पाया जाता है, ठीक है। पादप कोशिकाओं में ये नहीं पाया जाता है, सिर्फ पशु कोशिकाओं में ही पाया जाता है। तारककाय भी इसे हिंदी में कहते हैं। देखिए 18 नंबर क्वेश्चन है, एक तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास 2881 है, तो उस तत्व का नाम आपको बताना है। मैग्नीशियम हो सकता है, पोटेशियम, रेडान, सोडियम, बताइए क्या हो सकता है अगर तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इतना दिया गया। अगर कभी भी आपको तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिया गया तो उन सबको जोड़ लेना है आपको। दो आठ दस हो गया, दस आठ अठारह एक उन्नीस, मतलब जिसका भी परमाणु क्रमांक 19 होगा उसी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ही हो सकता है। और पोटेशियम मतलब के का जो आपका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है वो दो आठ आठ एक होता है, क्योंकि इसका परमाणु क्रमांक जो होता है वो 19 होता है। तो इस प्रकार से भी आप लोग सही कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए 19वां नंबर क्वेश्चन है, त्रिपुरा के पहले बीजेपी मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली थी? बिप्पल कुमार देव ने, कॉर्नॉट संगबा ने, या फिर सुनील देवधर ने, दिलीप घोष ने। ये 2018 का पेपर है, तो उस समय चुनाव संपादित हुए थे और त्रिपुरा के पहले बीजेपी मुख्यमंत्री के रूप में बिप्पल कुमार देव ने शपथ ली थी और इसी समय त्रिपुरा के मुख्यमंत्री भी हैं, तो याद रखिएगा आप लोग इसको। देखिए 20 नंबर क्वेश्चन है, एक मोल बराबर कितने के होता है? चार उत्तर आपको दिए गए, बताइए। एक मोल जो होता है वो आवागाड्रो नंबर के बराबर होता है और आवागाड्रो नंबर कितने के बराबर होता है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। तो इसका सही उत्तर कौन सा होगा? लास्ट वाला विकल्प 6.022 दस की पावर दस की पावर तेईस जो होता है वो एक मोल के बराबर होता है।
देखिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, एमसीबी स्विच ऐसे स्विच होते हैं जो परिपथ में धारा के सुरक्षित सीमा से अधिक हो जाने पर स्वचालित ढंग से बंद हो जाते हैं। फ्यूज की अपेक्षा इनका प्रयोग अधिक हो रहा है, तो एमसीबी का फुल फॉर्म आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। देखिए ज़्यादातर आप सभी लोग घर में एमसीबी लगा होगा, जिसका फुल फॉर्म होता है मिनीचर सर्किट ब्रेकर जो होता है, एमसीबी का फुल फॉर्म होता है। लास्ट वाले ऑप्शन को आप लोग ढंग से देख लीजिएगा। तो इस प्रकार के देखिए संरचना होती है एमसीबी की। ये जो आप बटने देख रहे हैं ये ऊपर की ओर होती हैं, जब आप इसे सर्किट से जोड़ देंगे तो ऊपर की ओर होंगी, और जैसे ही धारा में कोई डैमेज आता है या फिर पूरे आपके इलेक्ट्रिक सर्किट में कोई डैमेज आता है तो इसकी जो बटनें होती है वो नीचे की ओर गिर जाती हैं और पूरा परिपथ जो आपका पूरा सिस्टम है पूरे लाइट का वो बंद हो जाता है। तो आप लोग देखते हैं ना, कहते हैं कि एमसीबी गिर गई है, तो एमसीबी ये नीचे की ओर जब हो जाता है तभी हम लोग कहते हैं कि एमसीबी गिर गई है, ठीक है। तो आप लोग इसको देख लीजिएगा अच्छे से। देखिए 22 नंबर क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा रहा है बायोसिस्टमेटिक्स का उद्देश्य क्या होता है। चार विकल्प आपको दिए गए हैं, चारों विकल्पों को ध्यान से पढ़िए, थोड़ा आपको समय दे रहे हैं, आप लोग चार से पांच सेकंड का समय एक्स्ट्रा ले सकते हैं। अच्छे से पढ़िएगा कि बायोसिस्टमेटिक्स का उद्देश्य क्या है। तो इसका लास्ट वाले विकल्प की ओर आप लोग जाइएगा, उसको ध्यान से पढ़िए। अध्ययन के सभी क्षेत्रों में विभिन्न मानकों की समग्रता पर उनकी विकासवादी इतिहास और उनके फाइलोलॉजी की स्थापना के आधार पर जीवों का वर्गीकरण जो होता है वो बायोसिस्टमेटिक का उद्देश्य होता है। मतलब सिस्टमेटिक ढंग से सभी को आपको अध्ययन करना है उनके मानक की समग्रता पर, विकासवादी इतिहास पर। ये जो हम सिस्टमेटिक ढंग से पढ़ते हैं तो इसे हम लोग कहते हैं बायोसिस्टमेटिक्स। देखिए तेईस नंबर प्रश्न है, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल, राष्ट्रपति या फिर मुख्य न्यायाधीश का निर्वाचन का एक निर्वाचन मंडल द्वारा किया जाता है जो संसद के दोनों सदनों मतलब कि राज्यसभा और लोकसभा के सदस्यों से मिलकर के बनता है, वो किसके निर्वाचन मंडल में ऐसा होता है? तो सही उत्तर होगा उपराष्ट्रपति के। उपराष्ट्रपति जो होता है उसमें संसद के दो सदन आपके भाग लेते हैं, राज्यसभा और लोकसभा। अगर हम राष्ट्रपति की बात करते हैं तो राष्ट्रपति में राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य भी इसमें भाग लेते हैं, और जो आपकी पुडुचेरी है और दिल्ली की विधानसभाओं के सदस्य भी इसमें भाग लेते हैं। तो सिर्फ राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेते हैं। सही उत्तर होगा इसका पहला विकल्प। देखिए 24 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या अचल होते हैं और एक ठोस आश्रय सपोर्ट से जुड़े होते हैं? चार उत्तर आपको दिए गए, बताइए कौन से अचल। अचल मतलब वो चलते नहीं है अपने स्थान पर, एक ही स्थान पर होते हैं जिसमें गति नहीं होती है। ये समुद्री जीव होते हैं, पोरीफेरा संघ के ये प्राणी होते हैं, और इसमें से साइकान जो होगा वो सही उत्तर होगा। साइकान ऐसे प्राणी होते हैं जो अचल होते हैं, एक ही स्थान पर होते हैं, वो इनके आसपास जब कभी भोजन आता है तो उसको ग्रहण करते हैं अपने हाथों के द्वारा। तो साइकान इसका सही उत्तर होगा।
देखिए 25 नंबर क्वेश्चन है, चाँद पर किसी वस्तु का द्रव्यमान 40 केजी का है तो पृथ्वी पर उसका भार कितना होगा, ये आपको बताना है, ठीक है। देखिए अब की बार आप लोग ये गलती मत कीजिएगा कि चाँद पर 40 केजी है तो पृथ्वी पर उसका छह गुना कर देंगे तो छह चौको चौबीस केजी हो जाएगा, ये तो ऑप्शन भी नहीं देगा आपको। अब देखिए गलती कहाँ पर आपसे होती है कि यहाँ पर देखिए आपसे मास दिया गया, द्रव्यमान दिया गया और पूछा जा रहा है आपसे भार, तो द्रव्यमान तो पृथ्वी पर भी उतना होगा, चाँद पर भी उतना होगा, तो पृथ्वी पर भी द्रव्यमान 40 के होगा, लेकिन अगर आपसे भार पूछा जा रहा है तो जी से मल्टीप्लाई आपको करना पड़ेगा, तो 40 में 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 400 न्यूटन जो होगा वो पृथ्वी पर भार होगा। तो याद रखिएगा आप लोग, भार बराबर होता है एम जी के, और जो एम होता है वो मास होता है। मास तो आपको पता ही है, मास चंद्रमा पर भी वही होगा और पृथ्वी पर भी वही होगा, लेकिन भार पृथ्वी पर आने पर चेंज हो जाएगा। और सही उत्तर कौन सा होगा इसका? तीसरा विकल्प। 400 केजी को भी मत टिक कीजिएगा गलती से भी, क्योंकि भार जो होता है वो न्यूटन में लिखा जाता है और मास हमेशा केजी में लिखा जाता है। इस बात पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, बहुत बड़ी-बड़ी गलतियां होती है छोटे-छोटे प्रश्नों में। देखिए 26 नंबर प्रश्न है, कार्य करने में सक्षम वस्तु में क्या होता है? बल, ऊर्जा, शक्ति, संवेग। ठीक है, आपसे पूछना चाह रहा है कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? तो कार्य करने की क्षमता को हम लोग ऊर्जा कहते हैं, यह बात आप लोग याद रखिएगा। कार्य करने की दर अगर आपसे पूछेगा तो शक्ति को सही कीजिएगा। पावर बराबर होता है डब्ल्यू अपान टी, कार्य करने की जो दर होती है वो शक्ति होती है, लेकिन कार्य करने की जो क्षमता होती है वो सक्षम लिखा गया है, इसलिए ऊर्जा को आप लोग टिक कीजिएगा। देखिए 27 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा परमाणु द्रव्यमान के बारे में गलत लिखा गया है? ठीक है, बताइए कौन सा परमाणु द्रव्यमान के बारे में गलत लिखा गया है। चारों विकल्प को आप ध्यान से देखिए और बताइए कहां पर सही है और क्या गलती की गई है इन चार ऑप्शनों में से। तो देखिए यहाँ पर गलती की गई है, यहाँ पर पूछना चाहिए था आपसे कि निम्नलिखित में से कौन सा परमाणु द्रव्यमान के बारे में सही है, या अगर आपसे पूछता तब ये जाए क्वेश्चन कहीं पर सही होता। तो इसका लास्ट वाला विकल्प अगर आप जाकर के देखेंगे तो लास्ट वाले विकल्प में सही चीज दी गई है। परमाणु द्रव्यमान बराबर होता है किसी भी तत्व के, एक तत्व के परमाणु द्रव्यमान अपान एक कार्बन परमाणु का एक बटे बारह द्रव्यमान जो होता है वो परमाणु द्रव्यमान के बराबर होता है, जो कि बिल्कुल सही लिखा गया और इस बात को ये गलत कह रहा है। तो यहाँ पर होता सही की अगर बात करता तब जाकर के लास्ट वाला उत्तर इसका सही होता। बाकी तीन में आप लोग देख रहे हैं कार्बन के परमाणु का एक बटे चौबीस, एक बटे बारह और यहाँ पर दो परमाणु कह दिया है तो ये गलत हो गया। तीन उत्तर इसके गलत हो चुके हैं। अगर सही की बात करेंगे तो लास्ट वाला विकल्प इसका सही उत्तर होगा। तो इस प्रकार से भी प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। देखिए 28 नंबर क्वेश्चन है, पहला लोकपाल विधेयक भारत की संसद में कब पेश किया गया था?
चार प्रश्न आपको, चार उत्तर आपको दिए गए, बताइए लोकपाल विधेयक पहली बार संसद में कब पेश किया गया था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा। उन्नीस सौ अड़सठ में पहली बार लोकपाल विधेयक पेश किया गया था और अभी तक भारत में लोकपाल की नियुक्ति नहीं की गई थी। 27 मार्च 2019 को पिनाकी चंद्र घोष को प्रथम लोकपाल बनाया गया भारत का, जो कि एक सुप्रीम कोर्ट के रिटायर जज हैं। तो आप लोग याद रखिएगा, लोकपाल प्रथम लोकपाल बनाए गए हैं जो पिनाकी चंद्र घोष बनाए गए हैं 27 मार्च 2019 को। और पहला जो विधेयक पेश हुआ था वो उन्नीस सौ अड़सठ में पेश हुआ था, आप लोग ये भी को याद रखिएगा। देखिए 29 नंबर प्रश्न है, कब कहा जाएगा कि कोई पिंड मुक्त रूप से गिर रहा है? अगर आपसे प्रश्न में लिखा गया है कि कोई पिंड जो है मुक्त रूप से गिर रहा है तो आप क्या समझेंगे उसको? चारों उत्तरों को ध्यान से देखिए और बताइए क्या सही लग रहा है। इसका सही उत्तर होगा, जब इस पर केवल गुरुत्वीय बल कार्य करेगा तब हम कहेंगे कोई पिंड मुक्त रूप से गिर रहा है। मान लीजिए ऊपर से आप किसी कागज के टुकड़े को नीचे गिराते हैं तो उस पर सिर्फ गुरुत्वीय त्वरण लिखना चाहिए। उस पर जो हवा का वेग लग रहा है, जिसके कारण जो कागज का टुकड़ा है वो इधर उधर डगमगा करके नीचे न गिर के कहीं और चला जा रहा है, तो इसका मतलब ये कि मुक्त रूप से वो नहीं गिर रहा है, क्योंकि उसमें वहां पर हवा का वेग भी शामिल हो रहा है। जब सिर्फ गुरुत्वीय त्वरण कार्य करेगा तभी हम कह सकते हैं कोई पिंड मुक्त रूप से गिर रहा है। देखिए 30 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक विषम परमाणुविक अणु नहीं है? चार ऑप्शन है, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन है, पी फोर है और अमोनिया दिया गया आपको। विषम परमाणुविक अणु नहीं है। देखिए विषम मतलब होता है अलग अलग, कार्बन अलग है, ऑक्सीजन अलग है, ये दोनों परमाणु अलग अलग हैं, तो विषम हो गए, विषम परमाणुविक हो गए और ये दोनों मिलकर के एक अणु बना लिए। तो कार्बन डाइऑक्साइड विषम परमाणुविक से बना हुआ है। अब मीथेन के ऊपर चलते हैं। मीथेन जो है, कार्बन जो है अलग परमाणु है और हाइड्रोजन अलग परमाणु है, मतलब कि विषम परमाणु हैं जो कि एक अणु का निर्माण किए हैं। वहीं पर अमोनिया की बात करते हैं, एन अलग परमाणु है, हाइड्रोजन अलग परमाणु है, ये मिलाकर के एक अणु बनाए हुए हैं, तो एक विषम परमाणु तीनों हो गए। लेकिन अगर हम P4 की बात करेंगे, P4 जो है एक समपरमाणुविक है, क्योंकि P और P चार P मिलकर के P4 बनाए हैं, तो एक समपरमाणुविक अणु के रूप में अगर गिना जाएगा तो P4 को गिना जाएगा, विषम परमाणुविक अणु नहीं है तो P4 मतलब कि फास्फोरस का सही उत्तर होगा। 31 नंबर प्रश्न है, 2015 में भारत के प्रधानमंत्री द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना किस राज्य से शुरू की गई थी? ये 2018 का पेपर है और 2015 की योजना आपसे पूछी जा रही है और अभी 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 भी आपके मोदी सरकार है तो अभी क्वेश्चन आ सकता है फिर से बार बार। और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की तारीख एग्जैक्ट आपसे पूछता है, बताइए एग्जैक्ट तारीख कब है कि बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ जो है वो कहाँ से चालू की गई थी? राजस्थान, हरियाणा से चालू की गई थी। राजस्थान नहीं, हरियाणा से चालू की गई थी, हरियाणा के पानीपत से चालू की गई थी बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ, क्योंकि हरियाणा में बेटियों की संख्या बहुत कम है, लिंगानुपात बहुत कम था, इसलिए हरियाणा के पानीपत से ही 22 जनवरी 22 जनवरी 2015 को प्रधानमंत्री द्वारा बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना चालू की गई थी हरियाणा के पानीपत से। डेट आप लोग एक बार अच्छे से याद कर लीजिएगा, हरियाणा सही उत्तर होगा। बत्तीस नंबर प्रश्न है, किस अम्ल की वृद्धि होने के कारण मांसपेशियों में ऐंठन आ जाती है? Acetic acid, lactic acid, formic acid और मैलिक एसिड। इसका सही उत्तर होगा लैक्टिक एसिड। लैक्टिक एसिड जो होता है अगर जोड़ों के आसपास ज़्यादा हो जाता है तो पैरों में, हाथों में, जहाँ पर भी जोड़ होते हैं आपके, वहाँ पर दर्द होने लगता है या फिर ऐंठन आ जाती है। तो इसका मतलब यही है कि आपके शरीर में लैक्टिक अम्ल की मात्रा ज़्यादा हो गई है। देखिए तैंतीस नंबर प्रश्न है, सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया था? चार उत्तर आपको दिए गए, रावेंद्र ढोलकिया को, अशोक कुमार माथुर को, सुषमा नाथ को, मोहन कुमार को। सातवां वेतन आयोग के अध्यक्ष के रूप में अशोक कुमार माथुर को नियुक्त किया गया था। काफी चर्चित क्वेश्चन है, बार बार आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। आज का देखिए चौंतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश का राष्ट्रीय खेल क्रिकेट है? दक्षिण अफ्रीका, भारत, ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान। बताइए किस देश का राष्ट्रीय खेल जो है क्रिकेट है? सही उत्तर होगा इसका ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का जो राष्ट्रीय खेल है वो क्रिकेट है। दक्षिण अफ्रीका का रग्बी है, भारत का हॉकी माना जाता है और पाकिस्तान का भी हॉकी माना जाता है। सही उत्तर होगा इसका ऑस्ट्रेलिया। कुछ राष्ट्रीय खेलों के बारे में आप लोग और ध्यान दे लीजिएगा। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का राष्ट्रीय खेल जो है बेसबॉल है, इंग्लैंड का क्रिकेट है और स्पेन में जो युद्ध होता है साड़ वाला युद्ध, वो राष्ट्रीय खेल है। जापान का इसके पहले प्रश्न में चर्चा की थी, सुमो, कुश्ती या फिर जूडो आपके ऑप्शन में आ सकता है, उसको सही कीजिएगा। कनाडा का आइस हॉकी है और ऑस्ट्रेलिया का हमने आपको बताया क्रिकेट है। रूस का चेस है, मलेशिया का बैडमिंटन है, चीन का टेबल टेनिस है, भारत का क्या है फील्ड हॉकी है, पाकिस्तान का भी फील्ड हॉकी है। तो इस प्रकार से कुछ राष्ट्रीय खेल हैं, आप लोग इनको याद अवश्य रखिएगा। देखिए पैंतीस नंबर प्रश्न है, किसी वस्तु का विस्थापन अगर शून्य हो तो बल द्वारा वस्तु पर किया गया कार्य क्या होगा? निष्क्रिय होगा, ऋणात्मक होगा, धनात्मक होगा या फिर शून्य होगा? अगर विस्थापन शून्य है तो किया गया कार्य भी शून्य होगा, क्योंकि W बराबर क्या होता है, F इंटू एस होता है और S जो है एक डिस्प्लेसमेंट होता है। अगर डिस्प्लेसमेंट ये शून्य हो गया तो मल्टीपल करेंगे अगर फोर्स को तो W क्या हो जाएगा, वो जीरो हो जाएगा, शून्य होगा इसका सही उत्तर। देखिए 36 नंबर क्वेश्चन है, हेनरी और दी डिस्प्लेस्ड जैसी लघु फिल्मों का उपयोग किसके बाजार के लिए किया गया था? वीएफएक्स के रूप में सेवन डी एनिमेशन या फिर वीआर टेक्नोलॉजी या फिर थ्री डी एनिमेशन को प्रभावित करने के लिए या फिर उनको दिखाने के लिए इन जैसी फिल्मों का प्रयोग किया गया था। इसका सही उत्तर होगा वीआर टेक्नोलॉजी। वीआर का फुल फॉर्म होता है वर्चुअल रियलिटी के द्वारा इन फिल्मों को प्रोत्साहित करने के लिए वीआर टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया था।
देखिए सैंतीस नंबर प्रश्न है, एक क्षार जो पूरी तरह से जल में आयनित हो जाता है और OH आयनों की बड़ी मात्रा में उत्पादित करता है, उदाहरण के लिए NaOH और KOH। आपको बताना है, ये दो चीजें आपको दी गई है, ए और बी, इनमें से बताइए क्या आपको सही लग रहा है, पहला वाला, दूसरा या फिर दोनों आपको सही लग रहा है। बी में कहा गया है एक क्षार जो आंशिक रूप से जल में आयनित हो सकता है और OH आयनों की संख्या को कम मात्रा में उत्पादित करता है, उदाहरण के लिए KOH। देखिए जो आंशिक रूप से जल में आयनित होता है वो वीक कहा जाता है, वीक बेस कहा जाएगा, और जो ज़्यादातर आपके जो आयनों की संख्या बड़ी मात्रा में कह रहा है वो स्ट्रांग बेस कहा जाएगा। अभी एक प्रश्न आया था, उसमें आपसे पूछा गया था कि क्षार क्या होता है, वहां पर आपसे स्ट्रांग क्षार मतलब स्ट्रांग बेस पूछना चाह रहा था और सही उत्तर था NaOH। तो NaOH और KOH एक स्ट्रांग बेस में आपके गिने जाते हैं, इसलिए ए सही होगा और बी गलत होगा। ठीक है, तो सही उत्तर होगा इसका पहले ए वाला विकल्प, मतलब लास्ट विकल्प में ए लिखा गया है तो लास्ट को सही कीजिएगा आप लोग। देखिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, एक परजीवी पौधा इनमें से कौन सा? आर्किड, लीच, टीक और कसकुट, ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। परजीवी मतलब वो होता है जो किसी पेड़ पर आश्रित होता है या उसके आसपास लगता है, जो पोषक तत्व तो पौधा लेता है उस पर परजीवी होता है, उस पर आश्रित होता है और उसी से अपना पोषण प्राप्त करता है। इसका सही उत्तर होगा कास्कुट। कास्कुट भी आता है और आपके ऑप्शन में अमर बेल भी लिख सकता है, अमर बेल भी एक परजीवी पौधे के रूप में जानी जाती है। देखिए उनतालीस नंबर प्रश्न है, यदि एक श्रृंग और इसके क्रमागत गर्त के माध्य दूरी जो है एल आपको दी गई है तो तरंग दैर्ध्य कितनी होगी? चार ऑप्शन दिए गए हैं, L, two L, three L या फिर एल बाई टू। ठीक है, देखिए एक श्रृंग है और गर्त है, क्रमागत है मतलब क्रम से ही है, ऊपर वाली श्रृंग होती है, नीचे वाली गर्त होती है और क्रमागत इनके बीच की जो दूरियां हैं वो एल और एल होंगी, तभी तो दोनों को जोड़ने पर माध्य करने पर एल आएगा। तो एल जो है ये माध्य दूरी आपको दी गई है। और तरंग दैर्ध्य क्या होता है? तरंग दैर्ध्य श्रृंग और गर्त दोनों का योग जो होता है वो तरंग दैर्ध्य होता है। तो एल प्लस एल जो होगा वो तरंग दैर्ध्य होगा, तो टू एल इसका सही उत्तर होना चाहिए, जो कि आपके दूसरे विकल्प में लिखा गया। ठीक है, याद रखिएगा आप लोग, एक श्रृंग आपका एल है और गर्त भी आपका एल है, क्रमागत होने चाहिए, तो तरंग दैर्ध्य उन टोटल का योग होती है श्रृंग और गर्त के। आज का देखिए हमारा 40 नंबर क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन होगा, एथलेटिक्स के लिए जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम किस शहर में स्थित है? नई दिल्ली में, जयपुर में, बेंगलुरु में, हैदराबाद में। बताने का प्रयास कीजिए कि जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम किस शहर में स्थित है। इसका सही उत्तर होगा नई दिल्ली में आपका जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम स्थित है।
तो ये देखिए हमारे 40 प्रश्नों की सीरीज थी, इसके पहले हम आपको 50 प्रश्नों की सीरीज करा रहे थे, लेकिन ढेर सारे कमेंट आए कि हमारा वीडियो लंबा जा रहा है, इसलिए हमने 40 प्रश्नों की सीरीज आपके लिए कराई है। तो इन 40 प्रश्न अगर आपको अच्छे लगे हो तो जाते जाते एक बार आप लोग लाइक अवश्य कीजिएगा, और जितने लोग हमारे चैनल पर नए आए हो लाल रंग की आपको सब्सक्राइब की बटन दिख रही होगी, उसको दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज आपको सबसे पहले मिल सके। इन 40 प्रश्नों में पूरी ईमानदारी के साथ बताइएगा आप लोगों ने कितने क्वेश्चन सही करने का प्रयास किया है। अगर आप लोग 27 से 28 के बीच में पहुंच रहे हैं, इसका मतलब आपने अच्छा प्रयास किया है और आपकी जीएस और जीके काफ़ी अच्छी है। और भी अच्छा कीजिए और प्रयास कीजिए कम से कम आप लोग 30 के पार आने का, और 30 से अगर 32 के बीच में आप लोग रखते हैं तो आपका अच्छे स्टूडेंट की श्रेणी में आएंगे। चलिए वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन आपसे पूछने का प्रयास करते हैं, उस बारे में आप लोग बताने का प्रयास कीजिएगा। चलिए ये प्रश्न आपके सामने आया है, संदेश मिष्टी किस राज्य की एक प्रसिद्ध मिठाई है? महाराष्ट्र की है, बांग्ला पश्चिम बंगाल की है, बिहार की है या फिर राजस्थान की? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, बताइए कि संदेश मिष्टी किस राज्य की एक प्रसिद्ध मिठाई है। ठीक है, प्रयास कीजिएगा बताने का। अगर आपको सीरीज पसंद आई हो तो आप लोग लाइक अवश्य कीजिएगा और नेक्स्ट भी आगे आपको कंटिन्यू रखी जाएगी अगर आप लोग कमेंट करेंगे, तो काफ़ी ढेर सारे कमेंट आते हैं तो हम आगे बढ़ाने का प्रयास करते हैं। अगर आपको पसंद आएगी तभी आपको दी जाएगी। साइंस की हमारी सीरीज चल रही है, वो चलती रहेगी। बीच बीच में आपको इसके हम टोटल 100 पार्ट तक कराने का प्रयास कर रहे हैं। बानवे नंबर पार्ट तक हो चुकी है और 8 पार्ट आपको जल्दी हम देने का प्रयास करेंगे। और जितने भी group D के क्वेश्चन थे वे सारे के सारे इस सीरीज में ले लिए गए हैं और टोटल अभी तक आपकी 50-50 की सीरीज चल रही थी, मतलब कि आपके 5000 क्वेश्चन जो हैं इस सीरीज के माध्यम से हमने जीएस और जीके के कवर करा देंगे। 100 हमारे 8 पार्ट और आपको जल्दी मिल जाएंगे। तो टोटल हमारे 5000 क्वेश्चन जो होंगे जीके और जीएस के हो चुके हैं। अभी हमारा फोकस है कि आपको साइंस के क्वेश्चन जो हैं वो ढेर सारी मात्रा में करा दिए जाएं ताकि आपकी साइंस भी स्ट्रांग हो जाए। प्रयास करते हैं नेक्स्ट वीडियो आपसे फिर से मिलने का। बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग अपना ध्यान रखिएगा और पढ़ाई को अपनी और बेहतर कीजिएगा ताकि आने वाले एग्जाम के लिए आपको फायदा मिल सके। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं आपसे।